हेलो दोस्तों, K S F M Hindi stories and poem पर आपका हार्दिक अभिनंदन है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप सभी ने आज़ाद जी की मूँछों पर ताव देते हुए तस्वीर देखी होगी, पर आपको पता है कि ये कब और कहाँ खींची गई थी? चलिए आज इसके पीछे की कहानी जानते हैं। काकोरी कांड में फरार मुजरिम होने के कारण पुलिस चन्द्रशेखर आज़ाद की जान के पीछे हाथ धोकर पड़ी थी। क्रांतिकारियों की दुनिया के अब वे एक जाबाज सिपाही थे, जिनकी दिलेरी के किस्से अब हर शहर में गूंज रहे थे। भारतीय स्वाधीनता संग्राम के महान क्रांतिकारियों के साथ अब उनका नाम लिया जाने लगा था। आज़ाद साहब अब एक महज चंचल युवक क्विक सिल्वर नहीं रह गए थे और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, अशफाकुल्ला, बिस्मिल आदि के साथ हर एक गंभीर बैठक में शामिल हुआ करते थे। अंग्रेज़ों के विरुद्ध किए जाने वाले हर एक्शन से पहले संगठन की बैठक में उनकी मौजूदगी ज़रूर होती थी। संगठन के भेद को बनाए रखने के लिए हर शख्स को हिदायत थी कि अपने घर का पता दूसरे सदस्य को ना बताएं और तस्वीर तो खिंचवाने का मतलब ही नहीं था। यही कारण है कि उन महान क्रांतिकारियों की बहुत ज़्यादा तस्वीरें आज भी हमारे पास नहीं हैं। यह बात उन दिनों की है जब आज़ाद साहब अपने अज्ञातवास में अपने मित्र और गुरु मास्टर रुद्र नारायण के घर पर रहते थे। आज़ाद साहब उस दिन आंगन में व्यायाम पश्चात स्नान आदि कर चुके थे। श्वेत धोती कमर पर लुंगी की तरह लपेटे हुए थे और कंधे पर जनेऊ था ही। आज़ाद जब अच्छे मूड में होते थे तो बाल काटते हुए कुछ भी गुनगुना रहे होते थे। उस रोज़ भी गुनगुना ही रहे थे। मास्टर जी दूर बैठकर उनको देख रहे थे। मास्टर जी को अचानक जाने क्या सूझा, उन्होंने अपना कैमरा उठाया और बोले, पंडित जी आज आप कुछ अलग ही लग रहे हैं, एक तस्वीर खींच लूं? अरे नहीं मास्टर जी, आपको तो पता ही है कि संगठन में इसकी मनाही है। आज़ाद की किसी तरह की कोई भी तस्वीर उस रोज़ तक किसी के पास नहीं थी। वे नहीं चाहते थे कि किसी तरह की कोई तस्वीर ब्रिटिश पुलिस तक पहुंच जाए और उनकी पहचान हो सके। आज़ाद को भी यह पता था कि अंग्रेज़ों ने उनके पीछे गुप्तचर लगाए हुए हैं, इसलिए वे नहीं चाहते थे कि उनकी तस्वीर खींची जाए। वो तो नए सदस्यों के साथ ही पंडित जी, तुम और मैं नए हैं क्या? मास्टर जी ने पूछा। फिर भी आज़ाद उलझन में थे। मास्टर जी आज़ाद के नज़दीक आए और कंधे पर हाथ रखकर बोले, आज़ाद, तुम्हारी तस्वीर की इसलिए और भी ज़रूरत है कि आने वाली पीढ़ी यह देख और समझ सके कि आज़ाद उन्हीं की तरह आम शक्ल सूरत का एक नौजवान था, मगर स्वतंत्रता, क्रांति की भावना और साहस ने उसे भारत का एक महान क्रांतिकारी बना दिया। आज़ाद चुप थे। मैं वादा करता हूँ कि इस तस्वीर के बारे में किसी को पता नहीं चलेगा और पूर्ण रूप से सुरक्षित रहेगी। मैं अपने लिए ही ले रहा हूँ, घबराओ मत, भरोसा है ना मुझ पर? मास्टर जी खड़े हो गए। क्या बात कर दी मास्टर जी आपने।
जान से ज़्यादा भरोसा है आप पर, आज़ाद ने कहा। आखिरकार मास्टर जी ने आज़ाद को मना ही लिया तस्वीर के लिए, लेकिन आज़ाद ने हल्के से एक बार और टालने की कोशिश की, लेकिन ऐसे उघारे बदन अच्छा नहीं लगेगा, मैं अंदर से कुर्ता पहनकर आता हूँ। मास्टर जी मौके को गंवाना नहीं चाहते थे। आज़ाद के मूड का पता नहीं, कहीं बदल गया तो फिर वो राजी होने वाले नहीं थे। मास्टर जी बोले, दाऊ कुर्ता रहने दो। अरे मूछें तो ठीक कर लूँ, नहाने से बिगड़ गई हैं। कहते हुए आज़ाद ने अपनी मूछें उमेटना शुरू की। क्लिक। अरे मास्टर जी आप भी ना, आज़ाद कहते ही रह गए। तस्वीर ली जा चुकी थी, किंतु इस तस्वीर के लेने के कुछ दिन बाद ही आज़ाद को महसूस होने लगा कि यह काम ठीक नहीं हुआ है। उस रोज़ वो विश्वनाथ वैशंपायन के पास थे, जब अचानक से उनके मन में पता नहीं क्या सूझा और विश्वनाथ से बोले, एक काम करोगे मेरा? कैसी बात कर रहे हैं आप दाऊ, पूछने की क्या बात है, आप आदेश कीजिए। तुम जरा मास्टर जी के पास जाओ और उनसे कहो कि वो जो तस्वीर उन्होंने मेरी ली है उस तस्वीर को तुरंत नष्ट कर दिया जाना चाहिए। कौन सी तस्वीर दाऊ? वैशंपायन चौंक गए। अरे वो मास्टर जी ने बहला फुसला कर मेरी एक तस्वीर उतार ली है, जबकि तुमको पता है कि यह संगठन के कानून के खिलाफ है। अब ले ली है तो जान दो दाऊ। नहीं विश्वनाथ, जो गलत है वो गलत है, कोई भी उसका दुरुपयोग कर सकता है। विश्वनाथ तुरंत मास्टर जी के पास पहुंचे और मास्टर जी को आज़ाद का संदेशा सुनाया। हम्म, क्या हुआ मास्टर जी? विश्वनाथ अब चिंतित थे। मुझे आज़ाद के डर के बारे में पता है और यह भी पता है कि भारत की स्वतंत्रता में अभी आज़ाद की कितनी ज़रूरत है। जी मास्टर जी। देखो बच्चन, आज नहीं तो कल देश को आज़ाद होना ही है। तुम यह बताओ कि भारत के आज़ाद हो जाने पर लोग इस महान क्रांतिकारी को किस तरह याद रखेंगे? मास्टर जी ने वैशंपायन को समझाया। मैं मानता हूँ इस बात को, तुम निश्चिंत रहो विश्वनाथ, आज़ाद के जीते जी यह तस्वीर कभी आम जनता के सामने नहीं आएगी। तुमको यह भी पता है कि जिस रास्ते पर आज़ाद चल रहे हैं उसका अंजाम क्या है। यह जान लो कि यह एक अकेली तस्वीर है जिससे उनकी स्मृति सुरक्षित रहेगी और लोग इस जाबाज आज़ाद को कभी भूल नहीं पाएंगे।
मास्टर जी वैशंपायन को यह समझाने में सफल हो गए थे। मैं ऐसा करता हूँ कि इसके नेगेटिव की प्लेट को दीवार में चुनवा देता हूँ और उसके प्रिंट को नष्ट कर देता हूँ। तुम लौटकर आज़ाद को यह बता देना कि उनकी तस्वीर नष्ट कर दी गई है। हम दाऊ से झूठ ना बोल पाएंगे मास्टर जी। वैशंपायन के लिए आज़ाद साहब से झूठ बोलना बेहद मुश्किल था। मास्टर जी मुस्कुराए और बोले, अश्वत्थामा मारा गया, याद है ना? वैशंपायन ने मास्टर जी की ओर देखा। तुम आज़ाद साहब से वही कहोगे जो तुम देखने वाले हो। मास्टर जी ने वैशंपायन के सामने आज़ाद साहब की वो तस्वीर और कुछ दूसरे नेगेटिव नष्ट कर दिए। अब तुम आज़ाद को बोलना कि आपकी तस्वीर और नेगेटिव नष्ट कर दिए हैं मास्टर जी ने, ठीक है ना विश्वनाथ? मास्टर जी विश्वनाथ के कंधे पर हाथ रखकर बोले। विश्वनाथ लौटे और आज़ाद के पास पहुंचे। कहाँ है तस्वीर? आज़ाद चिंतित थे। आपकी तस्वीर और नेगेटिव नष्ट कर दिए हैं मास्टर जी ने, विश्वनाथ ने धीमे से बोला। खाओ हमारी सौ विश्वनाथ। आपकी सौदाऊ। अश्वत्थामा एक बार फिर काल के काल को प्राप्त हुआ था। जब आज़ाद बलिदान हो गए तब यह तस्वीर मास्टर जी ने दीवार से नेगेटिव निकलवा कर बनवाई और इस तरह देश के सामने आई उस महान क्रांतिकारी की एकमात्र जीवंत छवि जो आज तक देश के तमाम वासियों के मन में बसी है।